नमस्कार, आप देख रहे हैं capital tv का प्राइम टाइम शो और आपके साथ मैं हूं परवीन शेख। बांग्लादेश हिंसा की आग में झुलस रहा है और इन हालात को लेकर Rahul Gandhi शक के घेरे में हैं। बीजेपी के प्रवक्ता तुहिन सिन्हा ने London में खालिदा जिया के बेटे के साथ Rahul Gandhi की मुलाकात की बात कही है। वहीं Congress की खामोशी इन आरोपों को और मजबूत कर रही है। तुहिन सिन्हा ने कहा है कि बांग्लादेश के एक वरिष्ठ पत्रकार और Blitz के एडिटर Salah Uddin Shoaib Choudhury ने एलओपी Rahul Gandhi पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि पिछले महीने London में Rahul Gandhi और खालिदा जिया के बेटे की मुलाकात हुई थी, जिसमें Rahul Gandhi ने बांग्लादेश में चल रहे आंदोलन को ग्रीन सिग्नल दिया था, यानी हरी झंडी दिखाई थी। तो क्या बांग्लादेश में जो कुछ हुआ है उसमें Rahul Gandhi की रजामंदी थी? क्या था Rahul Gandhi का एजेंडा? क्यों इन आरोपों पर खामोश है Congress? इन्हीं तमाम सवालों पर चर्चा के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Rahul Gandhi का हाथ जिस तरह से या secret meeting का जिक्र किया जा रहा है और जो आरोप बांग्लादेश को लेकर लग रहे हैं, क्या वाकई में ऐसा कुछ है?
देखिए, एक बात समझ लीजिए, वहाँ हिंदुओं को, ईसाइयों को, सिखों को, बौद्ध को, उनका कत्लेआम हो रहा है बांग्लादेश के अंदर। और ये लिलीपुटियंस, Rahul Gandhi जैसे leaders all eyes on Dhaka नहीं लिख रहे। एक बात समझ लीजिए, यह घटना घटी, सारा विपक्ष एक स्वर में एक साथ खड़े होकर के यह कहता कि खबरदार, आपकी अपनी राजनीति है, अवामी लीग, BNP, जो कुछ भी हो रहा है वह हिंदुओं को, हिंदुओं के मंदिर को, सिखों के गुरुद्वारों को, क्रिश्चियंस के चर्चेस को कोई हाथ नहीं लगाएगा, otherwise we must take a proactive action. अगर यह बात पार्लियामेंट के अंदर सारे लोग एक साथ एक स्वर में कह दिए होते, हिम्मत नहीं थी ये Jamat-E-Islami वालों की कि किसी के ऊपर ये लोग हाथ डाल पाते। नमक के लिए तरस जाएँगे ये लोग। अगर हिंदुस्तान ये चाह ले कि परेशान कर देना है, ये तो सरवाइव ही नहीं कर पाएँगे, ये तो सरवाइव ही नहीं कर पाएँगे। बस इतना ही कहना था कि सारी विपक्षी पार्टियाँ, भारत इसके ऊपर एक राय है कि खबरदार जो तुमने किसी के ऊपर हाथ लगाया। मामला सेटल्ड था।
ये जमात वाले खुद ही पहरा दे रहे होते, सबको बचा रहे होते कि नहीं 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 नहीं, वो Jamat-E-Islami वाले सत्ता में चाह रहे भाई, वहां BNP वाले सत्ता में आना चाह रहे हैं, वो चुनाव में नहीं हरा सकते Sheikh Hasina को, जिसने विकास का इतना काम किया, सबसे फास्टेस्ट इकोनॉमी में शुमार कर दिया बांग्लादेश को, उसको आप चुनाव से नहीं हरा सकते। तो ऐसे पाना तो सत्ता है और सत्ता चलाने के लिए इंडिया की जरूरत है। लेकिन हर समाज में मीर जाफर होते हैं, ये मीर जाफरों की फौज खड़ी है विपक्ष में। और ये खुलासा कौन कर रहा है? कोई बीजेपी वाले या सुहिन सिन्हा या संबित पात्रा नहीं कर रहा है। वहां के एक वरिष्ठ पत्रकार Blitz नाम के मैगजीन के एग्जीक्यूटिव एडिटर की तरफ से कहा गया, जो सैलेट जगह से आते हैं, और ये खालिदा जिया भी उसी शहर से आती है, और जो इनका इंटरनल, उनकी वाइफ भी उसी जगह से है, एक ही शहर के, ये सारे लोग एक ही जगह के हैं, तो ये अंदर खाने लोगों को जानते हैं कि कहां क्या हो रहा है। ये बात तो छुपी हुई नहीं है,
Salah Uddin Shoaib Choudhury ने यह भी कहा है कि सीक्रेट मीटिंग भी की गई।
वही बात मैं कह रहा हूं, ये तो छुपी हुई बात नहीं है कि Rahul Gandhi London गए थे और London में किससे किससे मिले ये किसी को खबर नहीं है, किसी को खबर नहीं है। एक फोटो आया था कि वो किसी पब में कुछ पी रहे थे, नीचे लोग डांस वांस कर रहे हैं, वो वहां पे he was having good time. तो London में सात आठ दिन आप बिल्कुल गायब रहे, किससे किससे मुलाकात हुई? जब यह कहा जा रहा है, जो आपने बात कही कि वहां सीक्रेट मीटिंग हुई तारिक के साथ, Tarique Rahman जो अगला प्रधानमंत्री बनने वाला है, America उसको प्रधानमंत्री बनाने जा रही है। अभी तो सिर्फ आर्मी के अंदर सब कुछ हो रहा है, वहां एक कठपुतली सरकार बन गई है जिसको यह कहा गया कि तीन महीने के अंदर में वहां पर चुनाव करवाओ, चुनाव के बाद मेरी आज इस बात को याद रखिएगा क्योंकि सब कुछ America के द्वारा किया जा रहा है। तो आपकी सीक्रेट मीटिंग होती है, यह दावा किया गया, एक सेकंड लगेगा, आपकी मुलाकात हुई हां या नहीं? इतने प्रवक्ताओं को पाल रखे हो, ये डिस्कशन होता है, भाग लेते हैं सब। नहीं मिले थे बोल दो नहीं मिले, इसमें छुपाने की क्या बात है? छुपाया इसलिए जा रहा है कि मुलाकात हुई थी। इनकी तो आदत है पुरानी, इनकी तो आदत है।
मैं बोलना नहीं चाहता, लेकिन फिर भी अनायास दिमाग में आ जाता है कि चाणक्य ने कहा था भाई Rahul Gandhi पे एप्लीकेशन नहीं होगा, लेकिन फिर भी कभी-कभी दिमाग जाता है उधर, आम लोगों का भी जाना चाहिए कि चाणक्य ने बहुत पहले कहा था कि जिस व्यक्ति की मां विदेशी हो वो देशभक्त हो ही नहीं सकता। इनकी तो आदत है। डोकलाम चल रहा था, वहां हमारे सैनिक चाइनीज आर्मी के साथ दो दो हाथ कर रही थी और ये चाइनीज एम्बेसी में हुक्का नूडल्स खा रहे थे, हक्का नूडल्स सॉरी, है बाकायदा वहां पे चल रहा था पार्टी इनका। किसी ने खबर चला दी टाइम्स नाउ वाले ने कि भाई उधर वो हो रहा है वो वहां है, तुरंत डिनाई कर दी Congress पार्टी कि ये फेक न्यूज है, Rahul Gandhi वहां गए नहीं, मिले नहीं। बताइए इन लोगों की, इन लोगों के बात का कब वैल्यू है? लेकिन 12 घंटे के बाद जब मामला ये हुआ तो चाइनीज एम्बेसी वालों ने ही वो फोटो ट्वीट कर दिया कि नहीं आए थे। अरे बेशर्म लोग हैं ये, इतना टाइम लगेगा डिनाई करने में कि मुलाकात हुई या नहीं हुई।
लेकिन जो Congress की खामोशी है इन आरोपों पर, वो भी तो इन आरोपों को बल दे रही है।
भाई बल क्या दे रही है, वो जाकर के मिला ही होगा, वो क्यों मिला होगा? अब आगे की कहानी सुनिए। इकोनॉमिक टाइम्स में खबर आई, खबर क्या आई? और वो जब America गए थे Rahul Gandhi, तो किस तरीके से Rahul Gandhi के पूरे प्रोग्राम को, उसके पब्लिक मीटिंग्स को, उसके पब्लिक गैदरिंग को वहां के कट्टरपंथी ऑर्गेनाइजेशन, मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस ने ऑर्गेनाइज किया था, जो लोग पाकिस्तानी दलाल हैं और पाकिस्तानी नेशनल्स थे। उनके फोन नंबर दिए हुए थे, उनका नाम दिया हुआ था, इस मस्जिद में आपको जाके टिकट मिलेगा, इस मस्जिद में जाकर के रजिस्ट्रेशन कराइए। ISI का वो गढ़ है वो सब। अभी Jamat-E-Islami को वहां कौन फंडिंग कर रहा है बांग्लादेश में? वही Jamat-E-Islami, वही ISI, वही Pakistan, वही चीन। आप वहां जाते हो, आपका पूरा प्रोग्राम इस तरीके से होता है, जॉर्ज सोरोस के चट्टे बट्टों से मिलते हो। देखिए जॉर्ज सोरोस के चट्टे बट्टों का काम है पीछे बांग्लादेश में। Sheikh Hasina ने क्या कहा Sheikh Hasina ने कहा कि अमेरिकन हमारे एक आइलैंड को, Saint Martin Island जो बे ऑफ बंगाल में है, वहां वो मांग रहे थे कि हमें एयर बेस बनाने दो, वहां पे नेवी बेस बनाएंगे, वो हमें दे दो, आठ स्क्वायर किलोमीटर की जगह है वो दे दो। वो क्या है, नौ किलोमीटर वो जो है वो कॉक्स बाजार से जो है वो नौ किलोमीटर है और बर्मा के बॉर्डर से आठ किलोमीटर है। Sheikh Hasina ने कहा कि भाई इसका तो प्लान ये था कि वहां पे जो है क्रिश्चियन कंट्री बनाएंगे, कुछ जमीन जो है वो खींच लेंगे बांग्लादेश का और कुछ जो है वो वहां से जो रो-, रोहिंग्या जा रहे हैं, रखाइन वाला इलाका जो है वो वहां से बर्मा का भी खींच लेंगे। ये पट्टी पढ़ाई जा रही थी हिंदुस्तान को भी कि चाइना को चेक करने के लिए वो जरूरी है। अरे चाइना को चेक करना जाओ ना भाई, साउथ चाइना सी, वहां तो घिग्गी बन जाती है। तो एक क्रिश्चियन मुल्क बनाने का प्लान था ये Sheikh Hasina कह रही है। सोनिया गांधी, Rahul Gandhi क्या है, कुछ मालूम है किसी को? कुछ मालूम है किसी को? क्योंकि घर के अंदर की तस्वीर आती तो, तो वो जीसस क्राइस्ट वो नजर आते, तो खैर वो अलग कहानी है। आप गए, ये जो धमकी दी गई that white man, जिसके बारे में Sheikh Hasina बता रही है कि उसने ये क्या, उसका नाम क्या है, डोनाल्ड की लू, ये पूरी तरीके से ऑल ये जो कू हुआ है, जो तख्ता पलट हुआ है, वहां पे डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाया गया है, वो हर जगह से किसी भी एंगल से वो CIA ऑपरेशन नहीं नजर आ रहा। Total all the imprints of CIA operation is all over. हल्का सा दिमाग लगाइएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब एक तो ये सीक्रेट मीटिंग आपकी हुई London में, आपने कांड किया, क्यों नहीं आकर के बोल रहे हो? फिर ऊपर से आप जा रहे हो America, उसी आदमी से मिल रहे हो जिसका नाम ले रही है Sheikh Hasina. और ये इकोनॉमिक टाइम्स में बताया गया कि भाई आप वहां गए, वहां पे व्हाइट हाउस के अंदर आपने बड़े बड़े ऑफिसर्स से मुलाकात की, किस हैसियत से? Who are you? आप तो उस समय एलओपी नहीं थे, लीडर ऑफ ऑपोजिशन का तो फिर भी कुछ वैल्यू है। You were simply an MP, क्या बेच के आए? और इसलिए ये चौधरी साहब कह रहे हैं कि Rahul Gandhi को पहले से मालूम था, Rahul Gandhi को पहले से मालूम था कि ये होने वाला है।
पहले से मालूम था Sheikh Hasina को कि हमको धमकी दी जा रही है, हमको हटा दिया जाएगा। ये जून में ही ऑल पार्टी मीटिंग करके उसने बता दिया था और पहले से ही मालूम ममता बनर्जी को भी था। कल हमने स्टोरी की थी, रिपोर्ट आ गई है कि यहां सबको अलर्ट कर दिया गया था। स्टूडेंट्स वहां उत्पात करना शुरू नहीं किए। 5 अगस्त को ही इन्होंने कह दिया कि भाई देखिए हमारे बॉर्डर्स खुले हुए हैं, जबकि इतना अच्छा रिश्ता Sheikh Hasina के साथ ममता बनर्जी का, छोटी बहन कहती है ममता बनर्जी को, हर त्योहार में वहां से गिफ्ट्स भेजा करती थी।
खुद Sheikh Hasina ने आई थी जब भारत दौरे पर, तब सोनिया गांधी और Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी
आप ये देखिए कि क्या इन लोगों का चरित्र है। तो यह आरोप लगाया जा रहा है कि इन सबको मालूम था कि यह होने वाला है। और ये जो बात कही जा रही है कि Rahul Gandhi की सहमति थी कि कोई बात नहीं, हिंदू कटेंगे कटने दो, ये अकल ठिकाने आ जाएगी मोदी की। आप ये चाह रहे हो कि अपने बैकयार्ड में यूएस आर्मी बेस हो, माने you are a lost case, तुम्हारे बचपना को नहीं झेला जा सकता इस देश के द्वारा। अगर आपको यह मालूम था और कि वहां इस तरह की चीजें हो रही, you should have alerted Indian government कि भाई साहब मैं London गया हुआ था, ऐसा ऐसा प्लान बन रहा है। You didn't do it. और आरोप आपके ऊपर क्या लग रहा है कि you gave your consent कि कीजिए, मोदी भी निपट जाएगा और उधर Sheikh Hasina भी निपट जाएगी, तुम उधर प्रधानमंत्री बन जाना, हम इधर प्रधानमंत्री बन जाएंगे। This is what comes down to. यही, यही इसका मतलब है। मतलब Rahul Gandhi ने जानबूझकर सब कुछ जानते हुए हिंदुओं को कटने छोड़ दिया। ये डेमोक्रेसी की लड़ाई लड़ेंगे, डेमोक्रेसी का डी मालूम नहीं है इन लोगों को। और जब सवाल उठा है और जब इनके London कांड का खुलासा हो गया तो पता नहीं किस बिल में घुस गया ये है। डरो मत, बाहर आओ, डरो मत, बाहर आओ, बताओ कि London में क्या कांड करके आए। 8 दिन जो गायब थे, सबके रडार से गायब, किससे मिल रहे थे? क्या हिंदुओं की हत्या होने वाली है Jamat-E-Islami के द्वारा? यह बात आपको पहले से मालूम थी या नहीं? और यही कारण है। अब आप समझिए, लोग पूछ रहे हैं ना कि भाई कोई ट्वीट किया, वहां जो हिंसा हो रही है Rahul Gandhi ने उसके बारे में बातचीत, भाई बातचीत करेगा क्या? खाक करेगा? खाक करेगा? बधाई दे रहा है नई सरकार को, नई सरकार को बधाई दी जा रही है।
आंख के सामने अन्याय हो रहा है, आंख के सामने अत्याचार हो रहा है, आंख के सामने कत्लेआम हो रहा है, और इन लोगों को Vote Bank Politics जो है वो ज्यादा प्यारा है। तो आप देखिए Rahul Gandhi ये जरूरत से ज्यादा जो स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहे थे, धीरे धीरे इनके सारे काले कारनामे बाहर आएंगे। जब तक Congress पार्टी इसके बारे में पूरी तरह से बताती नहीं है तब तक ये माना जाएगा कि Rahul Gandhi ने America के लोगों के साथ मिलके, ये BNP के लीडर के साथ मिलके हिंदुओं के कत्लेआम में वो हिस्सेदार है।
और इस तमाम जानकारी के लिए, सटीक विश्लेषण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
बांग्लादेश को लेकर Rahul Gandhi बुरी तरह से घिर चुके हैं, या कहें कि वो बैकफुट पर आ चुके हैं। क्या Rahul Gandhi सत्ता तक पहुंचने के लिए अब देश को ही संकट में डालने लगे हैं? उस पर Congress की खामोशी इन आरोपों को बल दे रही है। अगर ये आरोप सच साबित हुए तो इसका खामियाजा पूरी पार्टी को आने वाले वक्त में भुगतना होगा। इस खास शो में इतना ही। वीडियो की खबर कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital tv को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।